Hello everyone, welcome to my youtube channel English Literature Zone आज के वीडियो में हम लोग ए प्रेयर फो माई डॉटर जो की डबलो भी इट्स की काफ़ी फेमस पोयम है उसकी वारे में पढ़ेंगे तो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो जो है काफ़ी इजी लेंग्विजमे और वीडियो की फिरूवों कानला आपका हेल्प होता है वीड़ियो अपके हिसलेबस बसका है तो तो प्लीज आप लुग वीडियो को लाइक करने और कमेंट के लिए अपो कैसा लगा तो वीडियो शुरू करते हैं एक प्रेयर फोर माई डाउटर इस ए फेमस पोयम काफी फेमस पोयम है रिटेन बैं विल्लियम बटलर इट्स जिसको ये लिखा गया है विल्लियम बटलर इट्स यानि W.B.I.T.S. के द्वारा वो वोस नोन अज एन आइरिस पोयट जो की जाने जाते हैं एक आइरिस पोयट के रूप में ड्रामाटिस्ट और राइटर के रूप में और वन अफ दे फोर्मोस्ट फिगर और ट्वेंटिथ सेंचूरी और ट्वेंटिथ सेंचूरी के काफ़े फेमस फिगर के रूप में भी जाने जाते हैं दा पोयम वोस रिटेन इन नाइंटीन नाइंटीन पोयम को नाइंटीन में लिखा गया है और ओरिजिनली पब्लिश्ट इन इस कलेक्शन माइकेल रॉबर्ट और दांसर उनके कलेक्शन है पोयम का कलेक्शन था जिसमें धियर सारा पोयम था उसी कलेक्शन में इसको पब्लिश्ट किया गया पहली बार 1921 में इस बूख अलसो इंक्लूद वन उन इस मोस्ट फिमस पोयम और इसी फूख में इसकी बुख में इसके वनःओ ये प्लिश्ट कवेम तो काफी लमभी पोयम 80 yen का 10 डाइन का टरिपन Іंट पन्ता में लिखा गया और इंट अघन पाकर और फिर फॉर्स्ट परसंगे इस पॉयम जो कि इस ब्रॉइब प्रश्टऩीय प्रश्टनडर फ्स्ता जो rapid है जो में पुले पीट्राइब है तो आगे है फिर आगे इन्टेंसनल이에 प्रश्टननल पुएम है इस गोई इस dualा के फ्यूटे लिए पीत्टेग्स आफ्टर न्यम्न गोईक्त दोम यह लिए जब उनकी डाउटर मतलब का बर्थ हुआ था उसके कुछ विक्स बात लिग रखे थे इस पोएम स्पीक्स अबाउट दाइटी सेयर बाई और फादर्स यह पोएम है इन्जाइटी यानि चिंता के बारे में दिखाता है चिंता को दिखाता है सभी पिताओं के सभी फादर्स फेश करेगे क्योंकि उनकी बेटिया भी बहुत छोटी है तो ऐसा पोएट सोचते हैं इन दा बिगनिंग ऑफ दा पोएम के बिगनिंग में पोएट ड्राउस दा इमेज इमेजरी ओफ नीचर पोएट यहां पे एक इमेज ड्राउ करते हैं नीचर का डाट ब्लेजिं स्ट दाटर विल फेश दा कोर्स एंड़ अटु तब व्लेंट शिच्वेशन ओफ दा मॉड़न वर्ड़ तो पोएट यहां पे इंद शोधा प्रिहंस पोएट यहां पर और शंका चिंता में हैं हो हीस डाटर विल फेश दा कोर्स मतब कि कैसे उनकी डॉटर फेश करेगी इस औ करते हैं and for an hour आई है यह फोर लाइन है फिर आगे है the poet is second to dream a terrible future for his daughter अपनी daughter के लिए एक मतलब बहुत ही भ्यावा future का शपना देखते हैं when she will grow up जब बड़ी हो जाएगी तो poet अपना देखते हैं कि उनकी पुत्री जब बड़ी हो जाएगी तो इसका future कितना खड़ाब होगा कितना problem होगा the imagery of nature actually reflects the unrest political situation जो image poet draw किये हुए थे कि बहार storm चल रहा है तुफान चल रहा है बहुत तेज तो वो क्या दिखाता है unrest political situation during the Irish movement के दौरान मतलब आइरिस आंदोलन के दौरान जो मतलब इसा situation था in his own country उनकी country में and first world war first world war के time जो world का condition था उस condition को दिखाता है यहां पर जो नेशर का मतलब image draw किये थे फिर आगे है the poet जो poet है soli says that her daughter should be endowed with some certain good qualities poet यहां पर soli चाहते हैं प्रातना करते हैं कि उनकी पुत्री में जो है बचाते हैं कि उनकी पुत्री चो वर्चूस यानि धार्मिक और गुड अच्छी भी हो she must be possessed with the gift of beauty हां उसके पास beauty वाला gift तो हो ही which will not distract other लेकिन वो किसी और को distract ना कड़े दा पोएट अटर्स अगे फिर पोएट यहां पर आगे बोलते है पोएट बोलते हैं उसके पास क्या हो beauty हो लेकिन vanity नहीं हो सुंदर हो लेकिन उसके अंदर घमन ना हो its daughter must be pretty in order to secure a good husband पोएट यहां पर दिखाते हैं कि एक अच्छे husband के लिए confirm है कि चाहते हैं कि उनकी पुत्री जो है उनकी daughter जो है अच्छी हो सुंदर देखें he does not aspire for a proud daughter फिर भी वह आशा ऐसी daughter नहीं चाहते हैं जो कि proud हो घमन डी हो who does not have any friend जिसका करना की मतलब ना ही कोई friend हो और staring at her beauty all day in the mirror और जो मतलब सिर्फ अपनी beauty को अपनी सुंदरता को पूरी दिन अप मिरर में देखती रहे ऐसे पुत्री नहीं चाहते हैं too much obsession with beauty is a dangerous this dangerous things for women poet बोलते है कि जादा मतलब कोई भी चीज़ जैसे beauty too much अगर हो जाता है beauty का बहुत जादा जनून तो वो भी क्या हो जाता है dangerous हो जाता है किसी भी woman के लिए फिर आगे है however हलांकि the poet opines that the beautiful woman forget their natural kindness and loses their reason to accept a sincere love और इसी के कारण वो क्या होता है एक अच्छा love भी अपने लिए select नहीं कर पाती है क्योंकि उसके अंदर कहीं नहीं कहीं क्या हो जाता है proud आ जाता है घमंड आ जाता है she commits a great mistake लेकिन वो क्या की बहुत बड़ी गलती की as she allowed with a fool एक fool एक मुर्ख के साथ वो क्या की भाग गई Paris the prince of Troy Paris जो की prince था Troy का and this ultimately leads to the way of a catastrophic तो इसी वज़े से क्या हुआ वो Troy के साथ तो भाग गई जो भी Helen थी लेकिन इसी वज़े से वहाँ पे क्या होगे प्रलेकारी destruction विनाश हुआ अप the city of Troy Troy के राजी की साथ भागी थी और वहाँ पे बहुत प्रलेकारी विनाश हुआ फिर आगे the poet says that beautiful women are too proud कि जो beautiful women होती है बहुत जाद घमंडी होती है and foolish और मुर्क भी होती है and therefore they suffer lead a miserable life इस वज़े से उनका life जो होता है थोड़ा बहुत धैनिया खड़ाब हो जाता है क्योंकि poet यहां पे इस वज़े से जो है Helen का example भी देते हैं कि वो मतलब अपने proud के चकरवे है साधी कर लेकिन बा daughter में good qualities and hurt to win others hurt और उसके अंदर दया लुता भी हो ताकि वो दूसरों का दिल जीत सके the poet comments फिर से poet यहां पे comment करते है जो की poem के line है फिर इंदर six stanza six stanza में the poet cherries that his daughter will be a florist tree poet चाहते है क्योंकि जो डाउटर है एक florist फले-फले पेड की तरह हो and must be accomplished with good virtues और उसके अंदर confirm है कि अच्छा अच्छा गुन हो her delicate qualities should remain unchanged और उसके अंदर जो भी अच्छी qualities हो unchanged और उसके अंदर जो भी अच्छी qualities हो unchanged और उसके बदले ना like the laurel tree क्योंकि laurel tree जो होता है वह अवा green यह मतला हमेशे green रहता है तो उसके तरह कभी भी उनकी जो पुत्री है daughter है उसका भी beauty मतला उसकी भी qualities खतमना हो then the poet goes on saying about his own mind फिर अपोईट अपने mind के बाले में बात करते है and hurt looking into his hurt अपने हार्ट में देखते हुए he discover hater poet अपने अंदर क्या देखते है that has come on to the experience of life जो कि उसके अंदर कैसे आगया जब अपने life को experience के तो उनके थोड़ा बहुत घ्रिना हेटर आगया and sort of beauty और उनके अंदर संदर्ता की कमी थी that he has loved जो इसको की वह पसंद करते थे जो गुन चाहते थे अपनी पूत्री के अंदर लेकिन उनके अंदर ही वह गुन नहीं था life को experience करते करके उनके अंदर भी क्या थोड़ा घ्रिना आ गया था so he hopes इसलिए वह hope करते है आशा करते है to be away from hopes her daughter to be away from such events कि उनकी जो पुत्री है बेटी है वह ऐसी बुड़ाईयों से दूर रहे finally the poet concludes his prayer finally poet अपना prayer conclude करते है मतब यह बोलते हो खत्म होता है with a final wish एक final wish के साथ that her daughter should be get married with a good husband के उनकी जो बेटी है उसका जो शादी हो एक अच्छी husband के साथ हो from an aristocratic family जो कि aristocratic एक शंपन परिवार का हो पैसा वाला हो और साथी साथ बहुत चारा qualities भी हो उसके अंदर अच्छी qualities hatred and arrogance will have no place in that family जहां पर hatred यानि घरना या फिर घरमंड या पर प्राउड वाली कोई बात भी उस चीज़ के कोई जगह ही ना हो फैमिली में according to the poet poet के नुशार beauty and innocence come from the established tradition कि beauty और innocence जो आता है वो एक established tradition परंपरा से आती है the poet love for traditional aristocratic values तो यहां पे जो है poet का जो लव है प्यार है traditional aristocratic values से मतलब परंपरागत जो कुली जो भी aristocratic family है उनके गुनों से वेल्यूज से is reflected in this stanza इस stanza में हम लोगों को देखने को मिलता है फिर आगे है दस इस प्रेकार a prayer for my daughter is a reflection of poets love reflection है poets के love का प्रतिबंब है for his daughter उनकी daughter के लिए जो उनका love है उस चीज को दिखाता है and wonderfully portraits और बहुत अच्छी तरह से यहां पर चितत किया गया है father's concern एक पिता की concern को for his daughter मतलब एक पिता के चिंता को दिखाया गया है उसकी daughter के लिए which becomes a universal emblem of the paternal love जो कि एक universal चिन है paternal love का पैत्रिक प्रेम का तो यहां पर वीडियो खतम होता है वीडियो गर आपको अच्छा लगा वीडियो के थो आपका help हो तो प्लीज आप लिए को लाइक करना और कमेंट के लिए बताना वीडियो आपको कैसा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टोपिक के साथ झाल झाल झाल